नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन bansal, वास्तु कंसल्टेंट। जो मैंने सीरीज़ चालू की है वो Plot चयन से लेकर घर निर्माण और घर निर्माण से लेकर गृहप्रवेश तक। आज मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक Plot के अंदर कंस्ट्रक्शन चालू करने के लिए सबसे पहले किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। सबसे पहले दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, एक तो पानी का अंडरग्राउंड टैंक, submersible और इलेक्ट्रिक मीटर, बिजली का मीटर, क्योंकि बगैर इनके कोई भी बिल्डिंग नहीं बन सकती। तो इनकी रिक्वायरमेंट सबसे पहले पड़ती है। आपका Plot नॉर्थ फेसिंग है, ईस्ट फेसिंग है, वेस्ट फेसिंग है या साउथ फेसिंग है, या आपका Plot नॉर्थ और ईस्ट कॉर्नर का है या साउथ ईस्ट कॉर्नर का है या साउथ वेस्ट कॉर्नर का है या नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर का है या टू साइड ओपन है, या आपका Plot डायगनल है, नॉर्थ ईस्ट फेसिंग है, साउथ ईस्ट फेसिंग है या साउथ वेस्ट फेसिंग है या नॉर्थ वेस्ट फेसिंग है। ऐसे में आपको पानी का अंडरग्राउंड टैंक submersible कहाँ लगाना चाहिए? पानी का अंडरग्राउंड टैंक या submersible या दोनों चीज़ें नॉर्थ सेंटर से यानी उत्तर दिशा के मध्य भाग से लेकर ईशान कोने तक यानी नॉर्थ ईस्ट जोन तक, और ऐसे ही ईस्ट सेंटर से लेकर यानी पूर्व के मध्य भाग से ईशान कोने तक, उत्तर पूर्व के कोने तक, आप इन दिशाओं में पानी का अंडरग्राउंड टैंक बना सकते हैं, submersible लगा सकते हैं। चाहे आपका Plot किसी भी दिशा का है, पानी का अंडरग्राउंड टैंक या submersible सिर्फ इन्हीं दिशाओं के अंदर आनी चाहिए, नॉर्थ में, ईस्ट में और नॉर्थ ईस्ट में। इसके अलावा किसी भी दिशा में यदि पानी का अंडरग्राउंड टैंक बनाते हैं या submersible लगाते हैं तो आपकी बिल्डिंग बनने में कई प्रकार की परेशानियां आएगी। जिस जोन में, जिस दिशा में आपका पानी का अंडरग्राउंड टैंक बना होगा या submersible लगा हुआ होगा तो उसके वैसे ही प्रभाव आपको देखने को मिलेंगे। अब मैं आपको बताना चाहूँगा इलेक्ट्रिक मीटर के बारे में। इलेक्ट्रिक मीटर कहाँ लगाना चाहिए? वैसे तो आजकल इलेक्ट्रिक मीटर बिजली के खंभे पर, पोल पर ही लग जाते हैं, लेकिन जैसे नई बिल्डिंग बनाते हैं तो कई बार होता है कि बिजली के मीटर अपने ही Plot के अंदर एक एरिया में लगा दिया जाता है। अब आपका Plot नॉर्थ फेसिंग है तो आपको अपने Plot के अंदर, वैसे तो आपका Plot चाहे किसी भी दिशा का, यदि साउथ ईस्ट में आपका इलेक्ट्रिक मीटर लगता है तो उससे बढ़िया बात कोई नहीं है, चाहे आपका Plot किसी भी दिशा का क्यों ना हो।
यदि साउथ ईस्ट में नहीं लग सकता तो आप अपने प्लॉट के नॉर्थ वेस्ट में वेस्ट वॉल पर इलेक्ट्रिक मीटर लगवा सकते हैं। आपको कभी भी भूलकर नॉर्थ ईस्ट में ईशान कोने में इलेक्ट्रिक मीटर नहीं लगवाना है। यदि आपके यहाँ इलेक्ट्रिक मीटर नॉर्थ ईस्ट में लग जाता है तो आपकी बिल्डिंग बनने में कई प्रकार की समस्याएं आएंगी, चाहे आपका पैसा ज़्यादा लगे, चाहे आपकी लेबर ज़्यादा दुखी करे, चाहे कोई लीगल इशू बने, या आपके अड़ोसी पड़ोसी आपको बिल्डिंग बनाने में परेशान करें। तो ऐसे में मैं आपको कहना चाहूँगा कि आपने पानी का अंडरग्राउंड टैंक और submersible सही दिशा में लगाना है और ऐसे ही इलेक्ट्रिक मीटर भी आपने सही दिशा में ज़रूर लगाना है। जब आप submersible लगाएं तो submersible की जो पाइप होती है वो हमेशा ही जो वहाँ का मिट्टी का लेवल होता है उससे ऊंची रखी जाती है और submersible का पाइप हमेशा ही बाद में फर्श के लेवल में लाया जाता है, वो हमेशा ही ऊंचा रहता है। ऐसे में आपने ध्यान रखना है। गलती कहाँ करते हैं, मैं प्रैक्टिकल बात आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। जो submersible की पाइप आपकी मिट्टी के लेवल से ऊंची आती है उसके चारों तरफ बहुत सारी मिट्टी लगा देते हैं, आपने वो काम नहीं करना है। जो वहाँ का मिट्टी का लेवल है उस मिट्टी के लेवल के बराबर ही वहाँ की मिट्टी रखें। बिल्डिंग बनाते समय जो पानी का अंडरग्राउंड टैंक बनाते हैं, पानी के अंडरग्राउंड टैंक कई प्रकार से बनते हैं। कुछ लोग तो पानी का अंडरग्राउंड टैंक टेम्परेरी बना लेते हैं और कुछ लोग पानी का अंडरग्राउंड टैंक परमानेंट बनाते हैं। जो लोग टेम्परेरी बनाते हैं उनको भी ध्यान रखना चाहिए और जो लोग परमानेंट पानी का अंडरग्राउंड टैंक बनाते हैं तो उनको भी ध्यान रखना चाहिए। जो पानी का टैंक होता है, पानी का टैंक के जो दीवारें हैं, क्योंकि जब पानी का टैंक बनाया जाता है तो उसके ऊपर स्लैब नहीं डाली जाती, वो टैंक हमेशा ही खुला रहता है जब तक आपकी बिल्डिंग बनती है। तो ऐसे में मैं आपको कहना चाहूँगा कि जो आप पानी का अंडरग्राउंड टैंक बनाएं उसकी जो दीवारें हैं, जो ऊपर की जो दीवारें हैं वो आपकी मिट्टी के लेवल के बराबर होनी चाहिए, वो एक्स्ट्रा ऊंची नहीं होनी चाहिए। आपको ये खास बात ज़रूर ध्यान रखनी है। आप ये बात ध्यान रखेंगे तो आपकी बिल्डिंग जल्दी करके बनेगी। इसी के साथ मैं आपको एक खास बात और बताना चाहूँगा। जब आप पानी का अंडरग्राउंड टैंक नॉर्थ में, नॉर्थ ईस्ट में या ईस्ट सेंटर से नॉर्थ ईस्ट की ओर बनाते हैं तो पानी के अंडरग्राउंड टैंक को समय-समय पर साफ कराते रहें। ऐसा करने से आपकी बिल्डिंग बनने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, आपकी बिल्डिंग समय पे बन जाएगी। आपकी जेब में पैसे कम हैं तो भी आपकी बिल्डिंग पूरी बन जाएगी, कहीं ना कहीं से पैसा अरेंज हो जाएगा और आपकी बिल्डिंग, आपका स्ट्रक्चर प्रॉपर तरीके से खड़ा हो जाएगा। ये मेरा बहुत ही बढ़िया अनुभव रहा है। जो लोग ये कहते हैं bansal जी मेरे पास पैसे नहीं है, दो कमरे बनाने हैं, चार कमरे बनाने हैं, नीचे नीचे का फ्लोर बनाना है, पता चलता है वही लोग दो मंजिल तीन मंजिल बहुत बढ़िया अपने घर को बना लेते हैं। वो पैसा कहाँ से आता है? जिस व्यक्ति के पास पैसे आने के साधन होते हैं लेकिन पैसा नहीं आ रहा, जब वो व्यक्ति अपने प्लॉट के अंदर कंस्ट्रक्शन चालू करता है और वास्तुशास्त्र के अनुसार उसमें सेटअप करता है और पूरी कंस्ट्रक्शन उस तरीके से चालू करता है जैसे एज पर वास्तु मैं बताता हूँ, तो उसकी बिल्डिंग बीच में नहीं रुकती, उसकी बिल्डिंग प्रॉपर तरीके से बन जाती है और उसके सिर कर्ज भी नहीं रहता। कब तक? जब बिल्डिंग बनती है, बिल्डिंग बनते बनते तो हो सकता है उस व्यक्ति के सिर कर्ज आ जाए, लेकिन जैसे बिल्डिंग पूरी होती है, बिल्डिंग पूरी होने तक उसका कर्ज भी लगभग उतर जाता है। ये एक्सपीरियंस मेरा बहुत बढ़िया रहा है। मैंने हज़ारों के तादाद में ऐसे घर बनवाए हैं जिन लोगों के पास पैसे बिल्कुल न के बराबर थे, वो ये चाहते थे कि दो कमरे बन जाए, चार कमरे बन जाए, ग्राउंड फ्लोर पूरा हो जाए हमारा, बस हम अपने घर के अंदर शिफ्ट हो जाए। ऐसे ऐसे लोगों को दो दो मंजिल, तीन तीन मंजिल, चार चार मंजिल बिल्डिंग बनाते हुए देखा है। वो पैसा कहाँ से आता है? वो पैसा उस व्यक्ति के काम से आता है। साधन ऐसे बनते चले जाते हैं, जब घर बनाते हैं तो वो पैसा आना शुरू हो जाता है और जैसे पैसा आता है वो पैसा धीरे धीरे करके बिल्डिंग में लगता चला जाता है और बिल्डिंग बनते हुए पता भी नहीं चलता कि बिल्डिंग कैसे बन गई। इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि जब आप अपने प्लॉट में कंस्ट्रक्शन चालू करें तो पानी का अंडरग्राउंड टैंक और submersible सही दिशा में लगाएं और साथ में इलेक्ट्रिक मीटर भी सही दिशा में लगाएं। ऐसा करने से आपका प्लॉट, आपकी बिल्डिंग जल्दी करके बन जाएगी। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है, जो सफ़र मैंने तय करना है उस सफ़र में आप लोगों ने साथ देना है, तो आप मेरी वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फेसबुक ग्रुप पर शेयर करें, व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर करें। आपने अपने लिंक पे जितने भी ग्रुप बनाए हुए हैं उन ग्रुप में मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि जैसे मैं हिम्मत आप लोगों को घर बनाने की दे रहा हूँ, ऐसे ही हिम्मत मेरे को भी चाहिए कि मैं आप लोगों के लिए अच्छी से अच्छी वीडियो बनाता रहूँ। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको सही लगी तो आप मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के व्हाट्सएप ग्रुप पर और फेसबुक ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में आप मैसेज ज़रूर लिखें और आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मेरी ये सीरीज़, घर बनाने की सीरीज़ आप तक ज़रूर पहुंचे। अगले प्रोग्राम में इसी सीरीज़ के नेक्स्ट टॉपिक पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।